चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। जन्म कुंडली में आमदनी का सितारा, आय का भाव यानी ग्यारहवां घर आपकी जन्म कुंडली में कैसा है, क्या कहता है? जब किसी व्यक्ति के आमदनी का सितारा यानी एकादशेश मजबूत हो और वो किसी ऐसे ग्रह के साथ युति कर रहा हो जो अत्यंत शुभ हो, निश्चित मानिए कि ऐसे व्यक्ति के पास आमदनी भरपूर आती है। हम सिर्फ इसी विषय को लेकर के आज के इस वीडियो में आपके साथ चर्चा करेंगे। आइए हम चलते हैं, जानते हैं ग्यारहवें घर के कारक के बारे में। देखिए, जन्म कुंडली में ग्यारहवें घर का कारक भी देवगुरु बृहस्पति है, दूसरे घर का कारक भी देवगुरु बृहस्पति है, पंचम भाव का भी कारक देवगुरु बृहस्पति है, नवम भाव दसम भाव का कारक भी देवगुरु बृहस्पति हो जाता है। अर्थात देवगुरु बृहस्पति यदि आपकी जन्म कुंडली में अच्छे हैं तो आपके जीवन में धन, संपत्ति, यश, कीर्ति की कोई कमी नहीं रहेगी। अब यहां दो प्रकार की स्थितियां बनती हैं। जन्म कुंडली में लग्न कोई भी हो, एकादशेश कोई भी हो, लेकिन कारक देवगुरु बृहस्पति ही बनेंगे। ऐसे में आपका बृहस्पति मजबूत होना बहुत ही आवश्यक है, अनिवार्य है। जब ग्यारहवें भाव का स्वामी प्रभावित ना हो बुरे ग्रहों से, तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन, संपत्ति, वैभव की कोई कमी नहीं रहती। चलिए हम लग्नेश के विषय को छोड़ करके एकादशेश के विषय को लग्न में ला करके विषय पर चर्चा करते हैं। यदि जन्म कुंडली में ग्यारहवें घर का मालिक लाभ भाव का स्वामी किसी व्यक्ति के लग्न में बैठा हो तो अब यह व्यक्ति धन की कामना लेकर के कोई भी कर्म करेगा तो इसके पास धन संपत्ति की कोई कमी नहीं रहेगी। हाँ, शर्त इतनी है कि एकादशेश जो ग्यारहवें घर का स्वामी है, यदि वो किसी बुरे ग्रह के साथ युति नहीं कर रहा है, दृष्ट नहीं है, तो जीवन में धन संपत्ति की कमी नहीं रहेगी। एक तो इस तरह से समझते हैं।
मैं पहले कह चुका हूं कि देवगुरु बृहस्पति मूलतः ग्यारहवें घर के कारक हैं। दो बातें ध्यान में रखना, अगर आपका बृहस्पति मजबूत है और एकादशेश की अच्छी कंडीशन नहीं है तो भी आपके पास पैसे की कमी नहीं रहेगी। जन्म कुंडली में जो देखने का विधान है वो सबसे पहले जन्म कुंडली में जो लग्न कुंडली है, नंबर दो चंद्र कुंडली है, नंबर तीन सूर्य कुंडली है। इन तीनों के मुताबिक देवगुरु बृहस्पति का देखना बड़ा ही आवश्यक है। जब किसी व्यक्ति का जन्म कुंडली में लग्न अंतर्गत यदि बृहस्पति आ जाए तो वह व्यक्ति धर्म कर्म से जुड़े हुए विषयों की तरफ जाकर के व्यय आय का जीवन में फल प्राप्त करता है। एकादशेश यदि लग्न में है और शुभ ग्रहों से दृष्ट है तो सरकारी नौकरी से ऐसे व्यक्ति को लाभ प्राप्त होता है। यदि मान लीजिए कि बुध है एकादशेश और धनेश भी, ऐसे में जब सिंह लग्न होगा तो बुध धनेश और एकादशेश दोनों बन जाएंगे। अब यदि जन्म कुंडली में देवगुरु गुरु बृहस्पति भी अच्छे हैं और एकादशेश बुध भी लग्न में बैठा हो तो निश्चित मानिए कि ऐसा व्यक्ति स्पीकर होता है, ऐसा व्यक्ति अच्छा प्रवक्ता होता है। अतः इस व्यक्ति को राज शासन सत्ता की उपलब्धि होने में पूरी सफलता प्राप्त होती है, अथवा बैंक का बड़ा ऑफिसर बनता है, अथवा यदि बृहस्पति से युक्त दृष्ट हो बुध, चूंकि हमने यहां पर वैसे मिथुन लग्न आपको सिंह लग्न बता दिया है, तो ऐसी अवस्था में उस व्यक्ति को प्रोफेसर रैंक के या शिक्षा विभाग में उच्च स्तरीय ऑफिसर बनने का योग बनता है। ऐसे में जातक के पास धन की कमी नहीं होगी, रूप लावण्य भी होगा, वाक पटुता भी होगी, एकादशेश लग्न में होगा तो एकादशेश यानी आमदनी के भाव का स्वामी लाभेश अगर धन में आ जाए तो कहना ही क्या है।
यदि एकादशेश धन भाव में अर्थात कुटुंब भाव में आएगा तो जातक के जीवन में कुटुंब का सुख, कुटुंब में प्रमुख होने का सुख, परिवार में मुखिया होने का सुख इसको प्राप्त होता है। यशस्वी, कीर्तिमान, अच्छी वाणी से युक्त। क्यों? क्योंकि द्वितीय स्थान पर जब एकादशेश आएगा तो धन तो देगा ही देगा और धन पिछले वाले को भी बढ़ाएगा। ऐसे में अपने कुटुंबी जनों को प्रसन्न करने का तरीका इस व्यक्ति को अत्यधिक आएगा। अब जब द्वितीय घर में एकादशेश होगा तो इस व्यक्ति को सरकारी क्षेत्रों से, वकालत से, वाणिज्य व्यापार से तीन तीन चार चार मार्गों से आमदनी का योग बनेगा। जन्म कुंडली में एकादशेश द्वितीय घर में होना उपलब्धि है। आमदनी के घर का मालिक द्वितीय में होना उपलब्धि है। अब देखिए, हमेशा सुख की आभासिता सबको नहीं हो पाती, दुख तो पीछे पीछे लगा ही रहता है। स्वास्थ्य संबंधी सुख, जीवन में यश कीर्ति संबंधी सुख, ये तमाम तरह के सुख होते हैं। सबसे बड़ा सुख होता है जीवन में स्वास्थ्य का सुख। ऐसे में जातक का स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा। एकादशेश तीसरे घर में चला जाए तो ऐसा व्यक्ति लेखन संपादन, फ़िल्म इंडस्ट्री इत्यादि से भी लाभ लेता है। भाई बंधु कुटुंबियों के साथ इस व्यक्ति को जीवन में यश कीर्ति मिलती है और ये अपने कुटुंबियों का पूरी तरह से ध्यान रखता है और अपने छोटे भाई बहनों से इसको विशेष लाभ होता है। संबंधियों के साथ भी इसके विचार मिलते हैं और मित्र बहुत होते हैं, अच्छे मित्र होते हैं। यहाँ तक ऐसा जातक अपने धन को अपने कर्म द्वारा कमा करके यश कीर्ति अर्जित करता है, क्योंकि धर्म स्थान पे एक दृष्टि एकादशी की जाएगी, सो धर्म की वृद्धि भी करवाएगा एकादशी। अब लाभेश यदि सुख में आ जाए, जब लाभेश सुख में आएगा तो पहली बात तो यह मां का सुख विशेष प्राप्त होता। और ऐसी कुंडली वाला व्यक्ति जिसका एकादशेश चतुर्थ स्थान में होगा, मां का सुख, मां को किसी ना किसी सरकारी क्षेत्र से आमदनी का योग बनाएगा, मातृपक्ष से उसको धन की प्राप्ति करवाएगा, वाहन अच्छे सुख सुविधाओं से लैस जीवन पूर्ण रूपेण सुखद होगा। भाई बंधुओं के साथ भी विचारधाराएँ अच्छी रहेंगी। एकादशेश पर बशर्ते किसी बुरे ग्रह की दृष्टि या पीड़ित न हो, तब एकादशेश को पंचम घर में लेकर चलते हैं। यदि एकादशेश यानी लाभेश पंचम घर में होगा तो ज़ाहिर सी बात है ऐसे व्यक्ति को, क्योंकि पांचवा घर क्या है? जुआ, लॉटरी, सट्टा, खेल कूद के, मनोरंजन के, सिनेमा के साधनों से इस व्यक्ति को लाभ होगा। मीडिया इत्यादि के कर्म से लाभ होगा। हॉस्पिटल इत्यादि के कर्म से लाभ होगा। डॉक्टरी लाइन से, मेडिकल लाइन से भी इसको लाभ होगा। खान पान संबंधी बिज़नेस अगर ये करता है तो लाभ होगा। बच्चों के पढ़ने लिखने वाली सामग्री, स्टेशनरी इत्यादि के कर्मों से लाभ होगा। स्कूल, कॉलेज बनाने से लाभ होगा और अपने बच्चों के साथ इसका तालमेल अच्छा होगा और बच्चों से आने वाले कल में इस व्यक्ति को अधिक सुख की अनुभूति भी करवाएगा। एकादशेश पंचम में होना यह मातृ पक्ष को भी मज़बूत करता है। इसका मतलब इस व्यक्ति की माँ ज्ञानी, उदार, सुंदर मुख वाली, सुंदर वाणी वाली होंगी। जब लाभेश की दृष्टि ग्यारहवें घर में जाएगी पंचम में बैठे हुए, तो भाई बंधु के साथ जो बड़े भाई बहन हैं उनसे विशेष लाभ होगा। अर्थात एकादशेश पंचम में होना मेरे लिहाज से बढ़िया है। आमदनी का स्वामी छठे घर में जो कि ऋण, रोग, शत्रु इत्यादि का है, तो बड़े भाई का स्वास्थ्य प्रायः बाधित करेगा। ऐसे में इस व्यक्ति का पैसा शत्रु व्यर्थ के लड़ाई झंझटों में खर्च होने की संभावना बन जाती है। जब एकादशेश लाभेश यहाँ बैठेगा तो ननिहाल पक्ष से लाभ हानि दोनों ही होती है। विशेष करके छोटे मामा से अनबन करवाता है। मामा के पास ननिहाल पक्ष में पैसा फंस जाता है। छठे घर में एकादशेश का होना अधिक पैसा स्त्री पक्ष में खर्च करने का स्वभाव वाला जातक होता है। अधिक शयन सुख, अधिक मात्रा में लग्जरियस सुख लेने के कारण कई बार ये व्यक्ति कर्जी भी हो जाता है, ऋणी हो जाता है।
एकादशेश अर्थात लाभ भाव का स्वामी यदि बैठ गया सातवें भाव में, सातवां भाव क्या है? व्यापार का भी है, जुड़े हुए बिज़नेस को लेकर के सातवां घर बताता है। पार्टनर, लाइफ पार्टनर का है, इसलिए जुड़े हुए लाइफ पार्टनर से जीवन में लाभ होता है। हाँ, इस व्यक्ति की कई एक प्रेमिकाएँ होने की संभावना बन जाती है और यह व्यक्ति हर उस महिला से जुड़ता है जिससे इसको लाभ होगा। राजनीति के पथ पर भी महिलाओं से लाभ होगा। ऐसे व्यक्ति प्रायः महिला मंडल की तरफ़ ज़्यादातर अग्रसर रहते हैं और महिलाओं के पक्ष से इनको धन, यश, कीर्ति, जायदाद इत्यादि बढ़ने की संभावना पूरी बन जाती है। एकादशेश जब अष्टम घर में जाएगा तो अष्टम घर मृत्यु का है, लिहाजा इस व्यक्ति को रखी हुई ज़मीन, रखी हुई संपत्ति, रखा हुआ सोना इसको फ़ायदा देगा। अगर शुभ है तो गड़ी हुई संपत्ति भी इसको मिलती, लेकिन यदि अशुभ है तो आमदनी तो जाएगी भाड़ में। जब एकादशेश लाभेश अष्टम में मृत्यु स्थान पे जाएगा तो भाग्य को भी कहीं ना कहीं धक्का लगेगा। अष्टम में बैठा हुआ एकादशेश कौटुंबिक मतभेद भी देता है। परिवार में माता पिता जुड़े हुए पति पत्नी का जीवन भी संघर्षमयी कर देता है। एकादशेश जब अष्टम में होगा तो फ़िलहाल हम अभी सिंगल ग्रहों के ऊपर वीडियो आपको दे रहे हैं। आगे आने वाले वीडियोस में हम आपको और विषय देंगे। फ़िलहाल एकादशेश यदि अष्टम में है तो चिंता तब तक नहीं करना चाहिए जब तक देवगुरु बृहस्पति अच्छे हो। अगर देवगुरु बृहस्पति हैं अच्छे तो एकादशेश अष्टम में आने पर कोई नुकसान अधिक नहीं दे पाएँगे, उलट लाभ हो। लेकिन यदि बृहस्पति की कंडीशन भी ठीक नहीं है और एकादशेश की कंडीशन भी नहीं ठीक है तो नुकसान की संभावनाएँ ज़्यादा बढ़ जाती है। एकादशेश यानी लाभेश जब भाग्य स्थान में आएगा तो जातक के जीवन में क्या लाभ हानि देगा? देखिए, भाग्य का जो पराक्रम है वो एकादश भाव है। अब भाग्य का पुरुषार्थ पराक्रम जब भाग्य में आ जाता है तो इस व्यक्ति के जीवन में सुख के चार चाँद नहीं सोलह चाँद लग जाते हैं।
समझिएगा इस बात को पूरी तरह से। लाभ भाव का स्वामी भाग्य में बैठा है तो ऐसा व्यक्ति सूखे वृक्ष के नीचे बैठेगा तो पैसे की कमी नहीं रहेगी। लाभ भाव का स्वामी नवे घर में बैठ करके विद्या, बुद्धि, रिद्धि, सिद्धि, और चूँकि बृहस्पति का घर नवा है और बृहस्पति का बृहस्पति यदि नवे घर में आ जाएगा तो व्यक्ति धार्मिक तो होगा ही और साथ में बड़े-बड़े यज्ञ, भंडारे, समाज सेवा इत्यादि करने में यह व्यक्ति संलग्न होगा, बशर्ते किसी ग्रह से पीड़ित ना हो। एकादश इस नवे घर में बैठा हुआ, नवे घर में बैठा हुआ लाभ भाव का स्वामी जातक के जीवन में भाई बंधु, कुटुंबी जनों से लाभ देता है और ऐसा व्यक्ति अपने छोटे भाई बहनों को मार्गदर्शन देने में बड़ा अग्रसर रहता है। अर्थात अपने छोटे भाई बहनों को अपने पुत्र की भांति पालन करेगा ये जातक। पिता से सुख मिलेगा। जब एकादशेश भाग्य में बैठा होगा तो भाग्य को चमकाएगा ना। अब यही लाभ भाव का स्वामी कर्म स्थान में आएगा तो यह व्यक्ति अधिकतर गोदाम कहा जाता है। यह व्यक्ति दस रुपए की चीज लेकर सौ रुपए में बेचता है। वाणिज्य व्यापार में इस व्यक्ति का सामना जल्दी कोई नहीं कर पाता। यह व्यक्ति धन और कर्म, कर्म और धन दोनों को प्रत्युत्तर बढ़ाता जाएगा। पिता के लिए शुभ, बड़े भाई के लिए शुभ, बड़े भाइयों पर खर्चा करने वाला ऐसा जातक होता है। मातृ पक्ष को थोड़ा सा नुकसान करता है, क्योंकि मातृ पक्ष से एकादश अष्टम पड़ता है, एकादश तो मां का स्वास्थ्य मां के लिए हानि पैदा करता है। अब सब कुछ तो अच्छा नहीं हो सकता, लिहाजा पिता या माता एक में, दो में से एक का सुख संपन्न मिलेगा पूर्णतया, दोनों का सुख मुश्किल से मिलता है। लेकिन यह धन दिन दूनी रात चौगुनी देता है। एकादशेश कर्म में होने पर व्यक्ति कर्मनिष्ठ होगा, दूसरे की संपत्ति से इसकी कोई कामना नहीं होगी, मतलब दूसरे के धन वैभव को देख करके ये ईर्ष्या नहीं करेगा, स्वयं कर्म बली होकर के स्वयं का धन कर्म से बढ़ाएगा। लिहाजा ऐसे व्यक्तियों को किसी से ईर्ष्या क्यों होने लगी। आमदनी का मालिक जब बैठा होगा स्वयं आमदनी के घर में, ग्यारहवें घर में, और किसी शुभ ग्रह से दृष्ट होगा तो ये व्यक्ति संपूर्ण भाई बहनों के साथ मिलजुल करके कुटुंब का यश कीर्ति वर्धन करेगा। ग्यारहवें घर में बैठा हुआ ग्यारहवें घर का स्वामी शुभ ग्रहों से दृष्ट होने पर पुरुषार्थ, संपत्ति, पौरुष शक्ति, पुत्र सुख, अचानक धन प्राप्ति का सुख देगा ही देगा, क्योंकि ग्यारहवां घर बड़े भाई बहनों का है। ऐसे में बड़े भाई बहनों के साथ ऐसे व्यक्ति को कभी भी मतभेद नहीं करना चाहिए। जब एकादश में बैठा हुआ आमदनी का स्वामी पंचम घर को देखेगा तो पुत्र से भी सुख। इस व्यक्ति को अचानक लाभ और अचानक हानि भी होती है। जब एकादशेश किसी बुरे ग्रहों के दृष्टि में आ जाएगा या गोचर में बुरे ग्रह आ जाएँगे, तब इसको लॉटरी, जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट से नुकसान भी हो सकता है। इस प्रकार से एकादशेश को अब हम बारहवें घर में लेकर चलते हैं। बारहवां घर व्यय भाव का है, खर्च का है, परेशानियों का है। बारहवां घर जब एकादशेश दूसरे में जाएगा तो निरंतर यह व्यक्ति अपने कुटुंब में पैसा खर्च करेगा, परिवारजनों में पैसा खर्च करेगा, लेकिन कुटुंबी ही शत्रु हो जाते हैं। चाहे जितनी अच्छाई कर ले, चाहे जितना किसी को लेकर देकर के खुश करना चाहे, लेकिन इस व्यक्ति से खुश इसके परिवार वाले नहीं होंगे, बाहर वाले हो सकते हैं। ऐसे में पत्नी का स्वास्थ्य भी बाधित होगा, पत्नी के लिए भी थोड़ा नुकसान होगा, पत्नी का स्वभाव अभद्र होगा, वाणी कठोर होगी और बड़े भाई की वाणी भी कठोर होगी जब एकादश से बारहवें घर में जाएगा और बड़े भाई के साथ इसके विचारधारा में भिन्नता आ जाएगी। स्वयं जातक खर्च करते करते ऋणी हो जाता है। कोर्ट कचहरी में जायदाद का फंसना, व्यर्थ के मुकदमे, जेल खाना इत्यादि के चक्करों में पड़ करके इसका धन कई बार नुकसान में जाता है। अर्थात जीवन में याद रखिए, जन्म कुंडली में छठे, आठवें, बारहवें में कोई ग्रह जाएगा तो उस ग्रह का प्रभाव समूल तो नहीं, लेकिन मूलतः कुछ मात्रा में खराब होगा, क्योंकि छठा, आठवां, बारहवां ये त्रिक भाव कहे गए। जन्म कुंडली में जब भी कभी कुंडली देखना हो तो केंद्र की मजबूती बहुत आवश्यक है।
तृतीयेश, षष्ठेश और एकादशेश, इनकी दृष्टि केंद्रगत ग्रहों पे पड़ रही होगी तो कोई ना कोई परेशानी भी ज़रूर देगा। धनेश, क्योंकि सप्तम का अष्टम है, कुटुंब है, तो धनेश का भी विचार करना आवश्यक होता है। जन्म कुंडली में तीन मूल त्रिकोण है, एक लग्न, दूसरा पंचम और तीसरा नवम भाव। तीन मूल त्रिकोण हैं और तीन त्रिषडाय हैं। दो, आठ, ये घर बड़ा महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं जीवन में, कौटुंबिक, इसलिए द्वितीय और अष्टम का तथा बारहवें घर का और छठे घर का, ये सब बहुत ध्यानपूर्वक जन्म कुंडली का निरीक्षण करते समय पर्यवेक्षण करना चाहिए, अन्यथा पूरा फलादेश गलत हो जाता है। तो हमने एकादशेश को बारह घरों में फलादेश के रूप में लिया, जैसा भगवती सरस्वती की कृपा रही वैसा आपके सामने प्रस्तुत किया। आप कितना इससे जुड़ते हैं, सहमत हैं, आप स्वयं कमेंट करके बताएँगे। पुनः हम अगले वीडियो में बारहवें घर के यानी व्यय भाव के स्वामी का बारह घरों में क्या प्रभाव होगा उस पर आपके साथ चर्चा करेंगे। तब तक लेते हैं विदा आप सभी से। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।